हेलो फ्रेंड्स, मैं यशवीन आपका स्वागत करती हूँ Takshshila Tutorials के ऑनलाइन चैनल पर। तो दोस्तों आज से हम पढ़ेंगे Chapter 8, ठीक, Chapter 8 जिसमें आज होगा लेक्चर हमारा 8.1। Chapter 8 का नाम क्या है? मानव स्वास्थ्य तथा रोग, मतलब human health and disease. इसमें हम ह्यूमन की हेल्थ से लेके डिसीज़ तक पढ़ेंगे। डिसीज़ मतलब होता है रोग, बीमारी। सारी बीमारियां पढ़ेंगे, जितनी बीमारियां हमें पढ़नी होंगी सारी, जैसे नज़ले, ज़ुकाम, खांसी से लेकर कैंसर और एड्स तक की सारी बीमारियां हम इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। तो दोस्तों आज का अपना लेक्चर शुरू करते हैं, अपना न्यू चैप्टर शुरू करते हैं जो कि है human health and disease. इसमें हमें जैसे कि चैप्टर का नाम है, पूरे चैप्टर में बस यही चलेगा, हेल्थ तो कम चलेगी लेकिन डिसीज़ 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 ज़्यादा चलेगी। इस पूरे चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना होगा, कैसे कैसे पढ़ना होगा, इसी लेक्चर पे बेस है। आज के लेक्चर में हम आपको सारा सिर्फ इतना बताएंगे कि रोग किन किन चीज़ों से होते हैं, कैसे कैसे होते हैं, उनके समूह क्या होते हैं, किस किस समूह में होते हैं, कैसे वो संक्रमित होते हैं, कैसे वो असंक्रमित होते हैं, मतलब इन्फेक्शनस और नॉन इन्फेक्शनस होते हैं। ये सब हम आपको आज के लेक्चर में बताएंगे। सबसे बेसिक चीज़ें बताएंगे कि किन किन चीज़ों से रोग हो जाता है, अगर आपको क्या क्या सिम्टम है जिस वजह से आप बीमार हैं। रोग का मतलब कोई ज़्यादा नहीं है, बीमारी, बीमार जैसे हम बीमार हो जाते हैं, सब इल, सब लोग मतलब बीमार हो जाते हैं, इलनेस हो जाती है, सबको बीमार हो जाते हैं, तो वो बीमारी जो वो बीमारी हो जाती है वो किस प्रकार से हो जाती है, कैसे हो जाती है, कौन कौन से पैथोजन्स मतलब परजीवी की वजह से हो जाती है, तो ये पूरा इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का लेक्चर अपना शुरू करते हैं और देखते हैं शुरुआत में बिल्कुल बेसिक चीज़ें हमें क्या-क्या समझनी है इसकी। जब हम मन और मानसिक, मतलब हमारा मन और मानसिक बिल्कुल मेंटली फिट होते हैं, मानसिक अवस्था हमारे स्वास्थ्य पर असर डालती है। हमारे मन और मानसिक अवस्था हमारे स्वास्थ्य पर क्या करती है, असर डालती है। अब स्वास्थ्य का मतलब क्या है दोस्तों, हमारी हेल्थ, कि हम बिल्कुल फिट हैं या हम बिल्कुल लूज हैं, हम कैसे हैं, वो हमारी हेल्थ पे डिपेंड करता है। अब हम बिल्कुल एक्टिव हैं, हमारी हेल्थ आज बहुत अच्छी है, तो क्या कहेंगे, हमारा स्वास्थ्य आज बहुत अच्छा है। मन और मानसिक स्वास्थ्य हमारे स्वास्थ्य पर असर डालता है। निसंदेह, बिना संदेह के हम ये कह सकते हैं, स्वास्थ्य निम्नलिखित बातों पर प्रभावित होता है।
ठीक, जिसमें का पहली होती है आनुवांशिक विकार। किसी व्यक्ति को आनुवांशिक विकार, अब आनुवांशिक विकार के बारे में हम आपको चैप्टर फाइव में पढ़ा चुके हैं। आनुवांशिक विकार वे विकार होते हैं जो एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी में ट्रांसमिट होते हैं, एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी में परिवाहित होते हैं, इस प्रकार से भी कह सकते हैं। वो क्या होते हैं? आनुवांशिक विकार होते हैं। और इन्हीं पर भी हमारा स्वास्थ्य डिपेंड होता है कि हमारी मानसिक स्थिति, हमारी शारीरिक स्थिति इन्हीं पे डिपेंड करती है। सबसे पहले किस पे? जेनेटिक डिसऑर्डर पे, जिसको आनुवांशिक विकार भी कहते हैं। फिर दूसरा हो गया संक्रमण, जो कि सबसे ज़्यादा होता है। ज़रा सा नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, ये सब क्या है? संक्रमण ही तो होता है कि अब जैसे बुखार भी होता है तो वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। तो ये सब क्या है दोस्तों? ये सब क्या है? संक्रमण है। संक्रमण के थ्रू भी हमारा क्या होता है? मन और मानसिक रूप से हम अस्वस्थ हो जाते हैं, हमें रोग हो जाता है। तो संक्रमण भी क्या है? एक निम्नलिखित पॉइंट है। फिर तीसरा, हमारी जीवन शैली के कारण। अब देखिए, हमारी जीवन शैली कैसी है? बहुत ही ज़्यादा फास्ट है, हमें ये भी करना होता है, हमें वो भी करना होता है, फिर कॉलेज का भी वर्क देखना होता है, घर का भी होता है, तो ये सब क्या होता है? हमारी जीवन शैली होती है। अब अगर आप अपनी जीवन शैली में अपना ख्याल नहीं रखोगे तो क्या होगा? आप मेंटली डिस्टर्ब हो जाओगे, डिप्रेशन में आ जाओगे, अरे हम इतना सारा काम कैसे करें। तो एक जीवन शैली भी हमारे स्वास्थ्य पर बहुत कुप्रभाव या प्रभाव डालती है। कैसे? अगर आप कम सोएंगे तो नॉर्मली आपको दिन भर नींद आती रहेगी। अगर जल्दी सो जाएंगे, जल्दी उठ जाएंगे जल्दी, तो सुबह सुबह जल्दी सारा काम ख़त्म हो जाएगा, स्वस्थ रहेंगे। व्यायाम करिए, बहुत ज़्यादा साइकिलिंग करिए और सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक करने से ये सब हमारे जीवन शैली में आता है कि हम अपने पूरे सुबह से लेकर एंड रात में सोने से पहले तक क्या-क्या चीज़ें करते हैं, वही क्या होती है? हमारी जीवन शैली होती है। और हमारी जीवन शैली जिस प्रकार से होती है उसी प्रकार से वो क्या करती है? हमारे शरीर पर प्रभाव डालती है, हमारे स्वास्थ्य पर, हमारे मन पर और हमारे मानसिक रूप से हमारे मानसिक पर जो प्रभाव डालती है। फिर अगर आगे पढ़े कि रोग की डेफिनेशन, जो कि हमें पूरे इस चैप्टर में पढ़ना है, रोग रोग रोग, क्या पढ़ना पूरे चैप्टर में? बस रोग के बारे में पढ़ना है। तो रोग होते क्या हैं, हम कैसे पता लगाएं कि हम रोगी हो गए हैं, हम बीमार हो गए हैं? तो ये डिपेंड करता है जब हमारे शरीर के, ठीक, ये डेफिनेशन है दोस्तों छोटी सी समझने के लिए कि रोग क्या होते हैं। जब हमारे शरीर के एक या अधिक अंगों या तंत्रों, अंगों से मतलब है हाथ, पैर, सिर और गर्दन वर्दन सब मिला के ये हो गए आपके अंग, और तंत्रों मतलब ये हो गए आपके आंतरिक तंत्र, जैसे एंडोक्राइन सिस्टम हो गया या आपका एंडो एक्सोक्राइन सिस्टम हो गया, अंतःस्रावी ग्रंथि, बाह्यस्रावी ग्रंथि, तंत्र, ठीक, अंदर के तंत्र, इम्यून तंत्र हो गया, इम्यून सिस्टम, तंत्रों के प्रकार्यों प्रकार्यों से मतलब है उनके कार्य, जो वो कार्य करते हैं, प्रकार्यों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। जब हमारे शरीर के एक या अधिक अंगों या तंत्रों के प्रकार्यों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, अनुकूल नहीं प्रतिकूल, प्रतिकूल मतलब उल्टा, जो इनका कार्य है वो कार्य नहीं कर पा रहे हैं, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और विभिन्न चिन्हों और लक्षणों, लक्षण प्रकट होते हैं। विभिन्न चिन्ह और लक्षण प्रकट होते हैं, इससे हम क्या मतलब है, जैसे कि सर में दर्द होने लगी, जो कि ज़्यादातर सबके नॉर्मल होता है, सर में दर्द होने लगती है, फिर हमें लगता है अब सर बहुत भारी भारी हो रहा है, लग रहा है मेरे सर में दर्द हो रही है और हमें बुखार हो गया है, मतलब हमें फीवर हो गया है। तो ये क्या है, एक लक्षण है। सर में दर्द, हाथ पैर में दर्द होती है, जिस जो कि कुछ ऐसे लक्षण हैं जो जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारी जो स्थिति है, हमारी जो स्वास्थ्य स्थिति है वो ठीक नहीं है। और ये होता क्यों है, जब हमारे कुछ अंग या कुछ तंत्र पर प्रतिक्रिया पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, मतलब जो इनके प्रकार हैं, उनके जो कार्य हैं वो ठीक से वो नहीं कर पाते और उन पर क्या होता है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, गलत प्रभाव पड़ता है और विभिन्न चिन्ह अथवा लक्षण प्रकट होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि हम स्वस्थ नहीं हैं। हम ये कह सकते हैं, तो हम कहते हैं कि स्वस्थ नहीं है, मतलब हम पूरी तरीके से हेल्दी नहीं हैं, हम बीमार हैं, अर्थात हमें रोग हो गया। रोग हो गया है मतलब हमें कोई बीमारी हो गई है या हम बीमार हैं। तो ये क्या था दोस्तों, एक छोटा सा डिस्क्रिमिनेशन था कि रोग होता क्या है। रोग क्या होता है, जब हमारे शरीर में एक या एक से अधिक अंग या तंत्र ठीक तरीके से काम नहीं करते तो हमें हमारे अंदर कुछ सिम्टम्स आते हैं, कुछ चिन्ह हमें या कुछ लक्षण पता चलते हैं, जिसकी वजह से हमें ऐसा लगता है कि हाय हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, हम रोगी हो गए हैं, हमें बीमारी हो गई, हम बीमार हैं, या हमारे सर में दर्द हो रही है, फीवर, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, कुछ भी आप ले सकते हैं। अगर किसी भी किसी भी अंग में आपके कोई दर्द हो रही है, कोई परेशानी है आपको, या कोई तंत्र आपका ठीक तरीके से कार्य नहीं कर रहा है, तो हम ये बात कह सकते हैं कि आपको रोग हो गया है, या किसी को भी, किसी भी व्यक्ति को रोग हो गया, वो क्या है, रोगी है। अब देखिए रोग को क्या करें, हम दो समूह में बांट सकते हैं। अगर कहें रोग के समूह, इसमें आपका पहला समूह होता है संक्रमण, संक्रमण, और दूसरा समूह होता है असंक्रमण। ठीक दोस्तों, असंक्रमण ये हो गया दूसरा समूह। पहला समूह क्या है, संक्रमण, इसको इन्फेक्शियस बोलते हैं, और दूसरा समूह है असंक्रमण, जिसको नॉन इन्फेक्शियस बोलते हैं। अब इन दोनों में अंतर क्या है, इन दोनों का मतलब क्या होता है, ये हम आपको बताते हैं। सबसे पहले संक्रमण, ये फैलता है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में। ठीक दोस्तों, एक व्यक्ति से कहाँ फैलेगा, दूसरे व्यक्ति में।
इस प्रकार से कह सकते हैं कि ये फैलने वाली बीमारी होती है। रोगों के समूह, मतलब रोग दो समूह में होता है, एक होता है संक्रमण और एक होता है असंक्रमण। संक्रमण कौन से होते हैं? जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं, और जस्ट इसका अपोजिट असंक्रमण होता है, ये नहीं फैलते हैं। ये रोग ऐसे होते हैं जो नहीं फैलते, और ये रोग कैसे होते हैं? जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं, इन्फेक्शियस होते हैं। जैसे कि आ, किसी को फीवर है या किसी को बहुत तेज ज्वर आ रहा है, ज्वर मतलब फीवर, या उसको जुकाम है। जुकाम जब होता है तो वो स्नीजिंग करता है, वो जब जोर से छींकता है, एक व्यक्ति मान लीजिए इस व्यक्ति को क्या है, जुकाम है, और इसने जोर से छींका, स्नीजिंग करी, जिसकी वजह से इसके जो रोगाणु थे, रोगाणु वो होते हैं जो रोग उत्पन्न करने में मदद करते हैं। ये अभी हम आपको आगे पढ़ाएंगे जब बताएंगे कि रोगजनक क्या होते हैं। एक व्यक्ति ने उन रोगी के रोगाणुओं को, जिनसे वो रोगी होने हुआ है, उन रोगाणुओं को दूसरे व्यक्ति तक के क्या कर देता है, ट्रांसमिट कर देता है। तो ये क्या होता है, संक्रमण हो जाता है। मतलब ये व्यक्ति तो बीमार था ही था, इसने क्या किया, इस व्यक्ति को भी बीमार कर दिया। और ये ज्यादातर होता है जीवाणु और विषाणुओं में, ज्यादातर विषाणुओं में होता है। विषाणु मतलब वायरस। वायरस एक क्या होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह पर फैलते हैं, संक्रमण होते हैं। जैसे कोरोना वायरस है, रियो वायरस है, रिनो वायरस है, ये सब क्या होते हैं, ऐसे वायरस होते हैं जो कि नज़ले ज़ुकाम के लिए और सांस लेने में दिक्कत, जैसे कोरोना वायरस है वो सांस लेने नज़ले ज़ुकाम की वजह से हो जाता है। उसका एक लक्षण है कि जब कोरोना वायरस हो जाता है तो उसमें नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, बुखार हो जाता है और सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। तो ये हो गया वायरस के थ्रू जो कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। मतलब इस व्यक्ति को अगर कोरोना वायरस है या रियो वायरस है, कोई भी कह सकते हैं, तो ये अगर व्यक्ति इस व्यक्ति के, इस स्वस्थ व्यक्ति के संपर्क में रहेगा तो हो सकता है कि इस व्यक्ति से संक्रमण कहाँ फैल जाए, दूसरे व्यक्ति को। ये वाली बीमारी होती है संक्रमण वाली, ठीक। और असंक्रमण, अब जैसे मान लीजिए किसी एक व्यक्ति को हार्ट अटैक है, ठीक, किसी एक व्यक्ति को हार्ट अटैक है, तो अगर उसके पास दूसरा व्यक्ति बैठा होगा तो क्या उसको भी हार्ट अटैक हो जाएगा? ऐसा तो नहीं हो सकता ना। अब मान लीजिए यदि एक व्यक्ति को कैंसर है और उसके पास अगर दूसरा व्यक्ति बैठा है तो क्या उसको भी कैंसर हो जाएगा? ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो यही होते हैं असंक्रमण वाले रोग। असंक्रमण रोग वो होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलते हैं, ठीक, किसी भी प्रकार से वो संक्रमित नहीं होते। और संक्रमण, इसका तो नाम ही संक्रमण है, जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमित होते हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में उनके रोगाणु पहुंचकर उसको भी रोगी बना देते हैं। और असंक्रमण, जैसे कि हमने आपको बताया, अगर किसी को हार्ट अटैक हो रहा है, उसके बाद दूसरा व्यक्ति बैठा है तो उसको कैसे हार्ट अटैक हो जाएगा, उसको भी हार्ट अटैक नहीं होगा। और मान लीजिए कैंसर है किसी एक व्यक्ति को, तो वो असंक्रमण बीमारी है, वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलती है, ठीक, वो आप ही के शरीर में उत्पन्न होती है और वहीं पर वो अपना रोग दिखाती है, वो दूसरे में संक्रमित नहीं हो सकती है, इसीलिए उसको क्या कहते हैं, असंक्रमण कहते हैं। तो दोस्तों ये क्या था, संक्रमण और असंक्रमण। संक्रमण वो जो फैल जाए एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, और असंक्रमण वो जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता नहीं है। तो दोस्तों अब हम आगे पढ़ेंगे कि किन किन चीजों से रोग हो जाता है, ऐसी कौन कौन सी चीजें हैं जो रोग उत्पन्न करती है और जिस व्यक्ति से रोगों में या जीवधारियों में क्या हो जाता है, रोग हो जाता है। तो चलिए दोस्तों अब हम देखेंगे, बताएंगे आपको कि किन किन चीज हो, कौन कौन सी चीजें ऐसी होती हैं, कौन कौन से जीव ऐसे हैं जो कि रोगों के लिए जिम्मेदार होते हैं। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि कौन से ऐसे जीव होते हैं, कौन से ऐसे रोगाणुजनक होते हैं जिनकी वजह से क्या होता है, रोग उत्पन्न होते हैं। अनेका अनेक जीव, जिसमें बहुत सारे जीव ऐसे होते हैं, जीव मतलब कोई भी जीव आप ले सकते हैं जिसमें जीवाणु, जीवाणु को इंग्लिश में बोलते हैं बैक्टीरिया, विषाणु, विषाणु को इंग्लिश में बोलते हैं वायरस, वायरस तो बहुत ही ज्यादा बीमारी फैलाता है। कवक, कवक मतलब होता है फंजाई। फिर प्रोटोजोन, इसको इंग्लिश में भी प्रोटोजोन्स कहते हैं। कृमि, कृमि को इंग्लिश में बोलते हैं हेलमिन्थ्स। कृमि मतलब ये वो होते हैं जो लंबे लंबे केचुए कीड़े होते हैं, लंबे लंबे वॉर्म्स, इन्हें वॉर्म्स भी बोलते हैं, ठीक, आदि शामिल हैं जो कि मनुष्य में रोग पैदा करते हैं। अब देखिए हमें पूरे चैप्टर में सिर्फ इन्हीं के बारे में पढ़ना है कि जैसे जीवाणु है तो जीवाणु कौन-कौन से रोग उत्पन्न करता है, जीवाणु की वजह से मनुष्य में कौन-कौन से रोग हो जाते हैं, उनके सिम्टम्स क्या होते हैं, उनकी रोकथाम क्या होती है और वो किस प्रकार से हो जाते हैं। फिर पढ़ेंगे विषाणुओं के बारे में कि विषाणु किस प्रकार से होते हैं और ये कौन-कौन से रोग उत्पन्न करते हैं मनुष्य में। कवक हो गए, फंजाई, ठीक, ये कौन से रोग उत्पन्न करते हैं इनके बारे में भी पढ़ेंगे। प्रोटोजोन, प्रोटोजोआ जैसे अमीबा है वो भी बीमारी कंटेमिनेट करता है तो वो किस प्रकार से करता है ये पढ़ेंगे। कृमि, बहुत सारे वॉर्म्स ऐसे होते हैं जैसे टेप वॉर्म है और एस्कैरिस वॉर्म है, एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड्स, ठीक, ये सब केचुए कीड़े टाइप के होते हैं जो कि मनुष्य के शरीर में क्या करते हैं, रोग उत्पन्न करते हैं, जिसकी वजह से मनुष्य क्या हो जाता है, रोगी हो जाता है दोस्तों।
फिर आगे बढ़ेंगे। ऐसे रोग कारक जीवों को रोगजनक, मतलब इनको क्या कहते हैं, पैथोजेंस कहते हैं। रोगजनक कैसे? क्योंकि ये रोग को क्या कर रहे हैं, जन्म दे रहे हैं, इसी वजह से इनको क्या कहते हैं, रोगजनक जीव। रोगजनक जीव वो होते हैं जिनके अंदर या तो बैक्टीरिया हो, वायरस हो, फंजाई, कवक, ये सब क्या होते हैं, रोगजनक जीव, पैथोजेंस कहते हैं। इसलिए अधिकांश परजीवी, अधिकांश परजीवी मतलब पैरासाइट्स, परजीवी वो होते हैं जो दूसरों पे ग्रो करते हैं, दूसरों पे निर्भर रहते हैं खाने पीने के लिए। परजीवी रोगजनक होते हैं क्योंकि परपोषी के भीतर रहते हैं, क्योंकि ये परपोषी के या तो भीतर रहेंगे या उसके ऊपर रहकर उसे क्षति या हानि पहुंचाते हैं। अब मान लीजिए इसका मतलब क्या है, बहुत सारे रोगजनक मतलब एक ये एक चीज है, ठीक, जिसकी वजह से रोग फैल रहा है। मान लीजिए ये बैक्टीरिया है, ठीक, जिसकी वजह से रोग फैलेगा, ऐसा रोग कारक जीव जो कि रोगजनक कहते हैं। इसलिए अधिकांश परजीवी पैरासाइट रोगजनक होते हैं। बहुत सारे पैरासाइट्स ऐसे होते हैं जो कि रोगजनक, क्योंकि ये परपोषी मतलब होस्ट के भीतर या तो ये क्या करेगा, किसी होस्ट के, किसी इंसान के ही ले लिए, इसके या तो भीतर अंदर की तरफ रह के अंदर से इसको रोगी बना देगा, या तो फिर इसके ऊपर रह के, उसके ऊपर रह के क्षति, क्षति मतलब वही बीमारी या हानि उसे पहुंचाएगा। क्षति मतलब कोई बीमारी या हानि उसे पहुंचाएगा। तो दोस्तों ये काफ़ी सारी चीज़ों से फैल सकता है, हवा की वजह से भी फैलता है, बाय विंड या खांसने छींकने से हवा के थ्रू फैलता है। प्लस बहुत सारे रोग ऐसे होते हैं जो कि अंदरूनी टाइप से अंदर की तरफ से उत्पन्न होते हैं। काफ़ी सारे बैक्टीरिया, अब मान लीजिए कोई गंदा पानी आपने पी लिया, उस गंदे पानी में क्या था, अमीबा था। अमीबा को जैसे ही आपने पी लिया, अमीबा क्या होता है, अमीबा के बारे में शायद आप सब थोड़ा बहुत जानते होंगे। अमीबा एक सूक्ष्मदर्शीय जीव है जो कि पानी में मिलता है, ठीक, सूक्ष्मदर्शी है तो आप देख ही नहीं सकते उसे अपनी आंख से कि ग्लास में क्या अमीबा है या कुछ और है या कोई गंदा पानी है। अगर मान लीजिए उसे आपने पी लिया, ठीक, तो अमीबा क्या था, एक पैथोजन था, एक ऐसा पैथोजन था जिसकी वजह से रोग हुआ जा रहा था। और जब आपने उसको पी लिया, परपोषी, आप एक परपोषी हैं, एक होस्ट है, किसी व्यक्ति जो कि एक व्यक्ति परपोषी होते हैं, वो इसके लिए एज अ होस्ट बन जाता है। होस्ट मतलब वो उसके ऊपर निर्भर हो जाता है, ठीक। तो वो अमीबा जब आपके शरीर में गया, व्यक्ति के शरीर में गया, तो उसने धीरे धीरे करके क्या किया, रोग उत्पन्न कर दिया।
ठीक, यही क्या होता है, ये फैल गया पानी की वजह से रोग। तो बहुत ज़्यादा काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि माध्यम भी लेती हैं, माध्यम की वजह से भी फैलती है बहुत सारे रोग। काफ़ी सारे रोग ऐसे होते हैं जो एक शरीर से दूसरे शरीर में फैलते हैं, जैसे कि संक्रामक रोग है, बहुत ज़्यादा वायरस की वजह से फैलता है। प्लस बहुत ज़्यादा जीवाणु भी ऐसे होते हैं जो कि रोग उत्पन्न करते हैं, हेलमिन्थीस, एस्कैरिस, एस्कैरियासिस नाम की बीमारी हो जाती है। इन सभी बीमारियों के बारे में अब हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे। एक एक बीमारी लेके चलेंगे, दो दो बीमारियां पढ़ेंगे, ठीक, कि कौन सी बीमारी में क्या होता है, कैसे हो जाता है, जिस वजह से व्यक्ति रोगी हो जाता है। अब अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम ये देखेंगे कि संक्रामक रोग क्या होते हैं, ठीक। हमने आपको ये बता दिया कि संक्रामक रोग क्या होते हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं, लेकिन हमने आपको ये नहीं बताया कि संक्रामक रोग जो होते हैं वो कौन से होते हैं। जैसे कि न्यूमोनिया है, हैजा है, ये सब संक्रामक रोग है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं। तो ये सब हम देखेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, अपने आने वाले लेक्चर्स में, कि किस प्रकार से संक्रामक रोग होते हैं, वो कौन से होते हैं, उनके लक्षण क्या होंगे कि आपको पता चले कि इसको कौन सा रोग है। और फिर पढ़ेंगे असंक्रामक रोग के बारे में, जो भी हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि वो क्या होता है। तो दोस्तों आज के लेक्चर में हमने आपको क्या-क्या बताया, संक्रामक रोग क्या होते हैं, असंक्रामक रोग क्या होते हैं, पैथोजेंस क्या होते हैं कि जिनकी वजह से फैलता है, और इनके बारे में ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि जैसे जीवाणु हैं, विषाणु हैं, इनके बारे में याद रखने का ये मतलब है कि अब जो आने वाली जितनी बीमारियां होंगी वो यही फैलाएंगे, ठीक। मनुष्य में होने वाली जितनी बीमारियां हैं उनके लिए यही सब जिम्मेदार हैं। बैक्टीरिया है, वायरस है, फंजाई है, प्रोटोजोन्स है, हेलमिन्थ्स है, इसको हेलमिन्थीस भी बोलते हैं, ठीक। ये सब क्या काम करते हैं, मनुष्य में रोग उत्पन्न करते हैं। अब जैसे कोई भी अगर हम पढ़ेंगे टाइफाइड है, वो एक जीवाणु की वजह से फैलता है, ठीक दोस्तों। तो हमें ये पढ़ ये पता चलेगा जो टाइफाइड है वो एक जीवाणु जनित रोग है। किसकी वजह से होता है, जीवाणु की वजह से होता है, और ये एक संक्रमण रोग है, ये भी हम आपको बताएंगे। तो ये सब दोस्तों हम बताएंगे आपको नेक्स्ट लेक्चर में। So stay tuned with us. आज का लेक्चर हमारा यहीं पे ख़त्म होता है। इस लेक्चर से रिलेटेड सारे नोट्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you.